नमस्कार साथियों, VIMLENDRA CLASSES में आपका स्वागत है। आज मैं ctet previous year 2011 का सेट सॉल्व करवा रहा हूं, आप इसे जरूर देखें। अगर ctet में 120 प्लस लाना है। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। पहला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? धैर्य और दृढ़ता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, अतिमानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता, पढ़ाने की उत्सुकता। इसका सही उत्तर है धैर्य और दृढ़ता। शिक्षक के अंदर होना चाहिए धैर्य और दृढ़ता। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता धैर्य और दृढ़ता होनी चाहिए, जिससे कि शिक्षक किसी भी परिस्थिति में किसी भी छात्र छात्रा की सहजता से समस्याओं का समाधान कर सके। अब दूसरा प्रश्न है, एक शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है। कुछ शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं या सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं। एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता। इस स्थिति से निपटाने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है? आप देख लीजिए, अभिभावक को प्रधानाचार्य से अनुरोध करना चाहिए कि उनके बच्चे का अनुभाग बदल दें। अभिभावक को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। तीसरा विकल्प है, अभिभावकों को विद्यालय से अपने बच्चों को निकाल लेना चाहिए। अभिभावकों को प्रधानाचार्य से शिक्षक की शिकायत करनी चाहिए। तो इसमें जो सबसे उचित लग रहा है उत्तर, अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास करना चाहिए और समस्या पर चर्चा करनी चाहिए, ना कि बच्चों को स्कूल से निकाल लेना चाहिए या प्रधानाचार्य से शिकायत करना चाहिए। शिक्षक पर विश्वास करना चाहिए कि शिक्षक अगर ऐसा कर रहा है तो क्यों कर रहा है। आप ये भी पढ़ लीजिए जो कोष्टक में लिखा है, यदि कोई शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण अगर छात्रों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है, जिससे कि कुछ छात्र एक साथ बैठते हैं तथा चर्चा करते हैं, कुछ सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर पढ़ते हैं, अगर इस स्थिति में छात्रों के बैठने पर किसी अभिभावकों को परेशानी होती है या उन्हें कोई ठीक नहीं लगता है, सबसे पहले शिक्षक से बात करनी चाहिए तथा शिक्षक पर विश्वास करना चाहिए। ठीक है, अब तीसरा प्रश्न देख लीजिए, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था। तो क्या होगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा किसी भी वस्तु व घटनाओं के चिंतन प्रारंभ करता है। इस अवस्था का प्रसार सात से ग्यारह वर्ष है। इस अवस्था में बच्चा तार्किक चिंतन और वस्तुओं को समझने के योग्य हो जाता है। मनोवैज्ञानिक पियाजे के अनुसार बच्चे में इस अवस्था में प्रमुख पांच योग्यता का विकास होता है: संरक्षण, संख्याबोध, क्रमानुसार, वर्गीकरण, पारस्परिक संबंध की क्षमता।
जैसे जब बच्चा सात से ग्यारह साल का हो जाता है तो संरक्षण, संख्याबोध, क्रमानुसार वर्गीकरण, पारस्परिक संबंध की क्षमता, ये सब डेवलप हो जाता है। मन का मानचित्र संबंधित है साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, मन का चित्रण से, चित्र बनाने से, मन की क्रियाशील पर अनुसंधान से, बोध समझ बढ़ाने की तार्किक तकनीक से, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। मन के मानचित्र किससे संबंधित है? मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। यहाँ लिखा भी है, मन का मानचित्र का अर्थ है मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, अर्थात अनुसार किसी कार्य को करने से पहले उसकी रूपरेखा मन में ही बना लेना चाहिए। ठीक है। पांचवा प्रश्न है, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका क्या है? महंगी और चमकदार सहायक सहायक सामग्री का प्रयोग करना, सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों को प्रयोग मिलाना, कहानी कथक पद्धति का उपयोग करना, क्षमता के अनुसार विभिन्न शिक्षार्थियों शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। क्षमता के अनुसार अनुरूप क्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। तो इसका सही उत्तर है शिक्षण के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का उपयोग करना। जैसे क्षमता बच्चों की रहेगी उसी अनुसार उन्हें ज्ञान दिया जाए। ठीक है। छठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों को सृजनात्मकता का पोषण कराता है? प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने का अवसर उपलब्ध कराना, विद्यालयी जीवन के प्रारंभ में उपलब्धि के लक्ष्यों पर बल देना, परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग कराना, अच्छा शिक्षण व्यवहारिक मूल्यों के विद्यार्थियों का शिक्षण कराना। इसका सही उत्तर क्या है? प्रत्येक शिक्षार्थियों की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण कराने के अवसर उपलब्ध कराना, इसका सही उत्तर है। सात नंबर प्रश्न देख लेते हैं। पियाजे के अनुसार निम्न में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय की तार्किक चिंतन करना प्रारंभ करता है? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बारह वर्ष के ऊपर, संवेदी प्रेरक अवस्था दो वर्ष जीरो से दो, जन्म से दो वर्ष, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात, मूर्त सात से ग्यारह। अभी आप मूर्त वाला पढ़े थे, इसमें क्या होगा? बारह से ऊपर, बारह साल के ऊपर के बच्चे जो हैं अमूर्त संक्रियात्मक के बारे में सोचने की क्षमता रखते हैं। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बारह साल के ऊपर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था संज्ञात्मक विकास की अंतिम अवस्था है, यह ग्यारह के बाद होता है। मूल रूप से यह अवस्था तार्किक चिंतन की अवस्था है। इस अवस्था में बालक अन्य वस्तुओं के अतिरिक्त स्वयं के विचारों के संबंध में विचार करने में सामर्थ्य हो जाता है। बालक उद्दीपनों की अनुपस्थिति में उनकी विशेषताओं, उपयोगिताओं और अन्य बिंदुओं बिंदुओं के बारे में सोच सकता है। बालक के विचार परिपक्व हो जाते हैं। सीखना समृद्ध हो सकता है यदि कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए, शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें, कक्षा में आवधिक परीक्षा व अपेक्षित ध्यान दिया जाए, वास्तविक दुनिया के उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिससे विद्यार्थी एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। तो सबसे उचित उत्तर है हमें लग रहा है डी।
कि वास्तविक दुनिया से, वास्तविक दुनिया में जो उदाहरण है उस छात्र को समाज से जोड़ना चाहिए, तो इसका सही उत्तर है डी। आप देख लीजिए। निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया विशेषता नहीं मानना चाहिए? सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है, सीखना लक्ष्यों लक्ष्योन्मुखी होता है, अन्य अधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है, शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त हो सकता है। जहां एकमात्र लग जाए तो समझो वही वाला निगेटिव पॉइंट है, ये उत्तर डी गलत है। ठीक है, एकमात्र लगा है, जबकि सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है, सीखना लक्ष्योन्मुखी है, अन्य अधिगम ना कुछ सीखते हुए भी हम बहुत कुछ सीख जाते हैं। तो तीनों विकल्प बहुत सही हैं, डी वाले में दिक्कत है, आप इसे देख लीजिएगा। पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी के माता-पिता और मित्रों द्वारा दैनिक कार्यों को करने में सहायता की जानी चाहिए के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए, निचले स्तर पर कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए। तो सबसे उचित उत्तर है बी विकल्प सही है। दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए, कक्ष श्रव्य सीडी और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए। इसका बी सही है। निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है? संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, सानिध्य संगीत की आवश्यकता, सामाजिक अनुमोदन और सराहना की आवश्यकता। इसका सही उत्तर है शारीरिक अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना। ये मनोवैज्ञानिक रूप से नहीं है, और जो कि मनोवैज्ञानिक क्या है, संवेगात्मक सुरक्षा, संगीत, सामाजिक अनुमोदन और सराहना, ये सब क्या है, मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक हैं। मनोवैज्ञानिक क्या है, संवेगात्मक है, सानिध्य संगीत है, सामाजिक अनुमोदन और सराहना है, ये सब मनोवैज्ञानिक है। बाकी शरीर में अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना ये, ये मनोवैज्ञानिक नहीं है। बारह नंबर प्रश्न देख लेते हैं, वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीका से प्रभावित परिभाषित किया जाता है? विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण, सभागार, घर, खेल मैदान। तो विद्यालय और कक्षा पर्यावरण, यहाँ पे संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जाता है। ठीक है, इसे हम नहीं पढ़ रहे हैं, अगर आपको ज़रूरत हो तो हम ऐसे रुक जा रहे हैं एक आध सेकंड के लिए, दो सेकंड के लिए, तो आप इसे रोक रोक के पढ़ लीजिएगा। डैश को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतात्मक माना जाता है। शिक्षण द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य, विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना, कक्षा में एकदम खामोशी, कक्षा में अधिकतम उपस्थित। तो इसका सही उत्तर है बच्चों द्वारा प्रश्न पूछना। जब बच्चे प्रश्न पूछेंगे और प्रेरित रहेंगे तभी प्रश्न पूछेंगे।
तो इसका बी ऑप्शन सही है। निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चों का लक्षण नहीं है? वह जो प्रभावपूर्ण उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है, वह जो अमूर्त रूप से सोचता है, वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित करता है, वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। जो रटने पे जोर नहीं देता, रटना क्या है? निगेटिव पॉइंट है। नेगेटिव पॉइंट का कितना यूज हो रहा है आपको पता ही होना चाहिए। नेगेटिव पॉइंट अगर आपको आ जाएगा तो परीक्षा में आराम से पंद्रह नंबर बीस नंबर कर ले जाओगे। तो नेगेटिव पॉइंट पे हम जल्द ही वीडियो लाने वाले हैं। नेगेटिव पॉइंट तब आपको बहुत जल्दी आप पकड़ लेंगे। रटना क्या है? वह जो लंबे लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। तो इसका डी ऑप्शन सही है। बच्चों की दुनिया के बारे में समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय है डैश को, डैश को जाता है। पावलोव, कोहलबर्ग, स्किनर, पियाजे। तो इसका पियाजे को जाता है। सोलह नंबर प्रश्न है, कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती, लेकिन विद्यालय में वह काफ़ी बात करती है। यह दर्शाता है कि शिक्षकों की मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें। कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है, उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। विद्यालय हर बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है। तो इसका क्या है, जब आपका घर में वैल्यू नहीं रहेगा तो आप बहुत नहीं बोलोगे। जैसे उनका विद्यालय में उनकी वैल्यू है तो वहाँ विद्यालय में वो बोलती है, उनके विचारों को मान्यता विद्यालय में मिलती है। तो सी ऑप्शन सही है, देख लीजिए। सत्रह नंबर प्रश्न है, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को क्षमता को समझाने का प्रयास करना चाहिए। निम्न में से कौन सा क्षेत्र उद्देश्य का संबंध है? सामाजिक दर्शन, मीडिया मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षण शिक्षा समाजशास्त्र। इसका सही उत्तर है शिक्षा मनोविज्ञान। आप देख लीजिए, शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों में बालक के व्यवहार का अध्ययन करके शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं को सरल, सुगम और प्रभावी बनाने का विज्ञान है। इसमें शिक्षक अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करता है, उसे अनुरूप उसे सुधार करने का प्रयास करता है। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरण पिछले सीखे हुए नए अधिगम से अलग करती है, शिक्षार्थियों को एक नई दिशा में सोचने के योग्य बनाती है, शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है, शिक्षार्थियों का स्मरण शक्ति को पैना बनाती है। तो हमें लगता है सी ऑप्शन ज़्यादा सही है, शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। तो आप देख लीजिएगा, इसे पढ़ लीजिए। शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली डैश की ओर संकेत करती है। विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव करते हैं, मूल्यांकन प्रक्रिया, कक्षा में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री, शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई में की जाने वाली वस्तु। तो इसका ऑप्शन ए सही है। विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव करते हैं उसे पाठ्यचर्या कहते हैं। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है शिक्षण पद्धति के सिद्धांतों पर, विकास एवं वृद्धि के मनोविज्ञान सिद्धांतों पर, शिक्षण के समाज समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पर, शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के सिद्धांतों पर। इसका ऑप्शन बी सही है, विकास एवं वृद्धि के मनोविज्ञान सिद्धांत पर। खेल कूद में क्या होता है?
विकास और वृद्धि, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। आप इसे पढ़ लीजिएगा जो कोष्टक में है। एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है या किससे संबंधित है? सीखने का प्रभाव नियम, सीखने की प्रक्रिया का अभिवृत्ति नियम, सीखने का तत्परता नियम, सीखने की सदृशता नियम। तो सीखने की सदृशता नियम होगा, आप इसे पढ़ लीजिएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है दूसरों के साथ झगड़ना, अभिव्यक्ति का नवीनता, जिज्ञासा, सृजनात्मक विचार। आप प्रतिभाशाली हैं इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप दूसरों से झगड़ा करोगे, ठीक है। इसका ये सही उत्तर है। विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों की शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। विशेष विद्यालय में विशेष बच्चों के लिए विकसित पद्धतियाँ, विशेष विद्यालयों में विशेष विद्यालयों के शिक्षक द्वारा अन्य समान बच्चों के साथ। तो क्या होना चाहिए, चाहे विशेष बालक हों चाहे सामान्य बालक हों, सबको क्या करना चाहिए, अन्य सामान्य बालकों के साथ उनका शिक्षा कराई जानी चाहिए। एन सी एफ दो हज़ार पाँच में समावेशी शिक्षा की संस्तुति की गई, जिसमें सभी प्रकार के बच्चे समान और विशेष को एक साथ एक ही स्थान पर शिक्षा दी जानी चाहिए, ठीक है। आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए डेस्क के प्रति सचेत होना चाहिए। विद्यार्थियों को बुद्धिमान और औसत शिक्षार्थी की उपलब्धि देना, शैक्षिक और सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों के सीखने का बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों को प्रयोग करना, प्रतिपुष्टि फीडबैक के लिए तकनीकी भाषा का प्रयोग करना, अलग-अलग विद्यार्थियों में तुलना करना। इसमें क्या है, ऑप्शन नंबर बी सही है, शैक्षिक और सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करना, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है। डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? गणितीय विकास, पठन विकार, मानसिक विकास, व्यवहार संबंधी विकास। तो डिसलेक्सिया पठन विकार, ठीक है। डिसलेक्सिया का संबंध पठन विकार से है, जिसमें बच्चा अक्षरों का पहचान नहीं कर पाता, जिस कारण से पाठ्य पुस्तक पढ़ने में समस्या महसूस होती है। छब्बीस नंबर प्रश्न है, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को डैश की भूमिका निभानी चाहिए। अग्रोन्मुखी, सहानुभूतिपूर्ण, नकारात्मक, तटस्थ। इसका सही उत्तर है अग्रोन्मुखी। विकास कभी न कभी कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। ये क्या है? निरंतरता का सिद्धांत है, ठीक है, निरंतरता का सिद्धांत है। सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया? तो गेस्टाल्ट सिद्धांतवादी। उनतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के साथ सक्रिय रूप से सदस्य हो जाते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर डी होगा किशोरावस्था।
तीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई, एरिक्सन द्वारा, स्किनर द्वारा, पियाजे द्वारा, कोहलबर्ग द्वारा। इसका सही उत्तर है पियाजे द्वारा। बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान पियाजे द्वारा की गई। संवेदीगामक काल जीरो से दो वर्ष, पूर्व संक्रियात्मक दो से सात, मूर्त संक्रियात्मक सात से बारह, औपचारिक संक्रियात्मक बारह से अट्ठारह। ये आपको याद करना है, याद रखना है, यहाँ से एक प्रश्न जरूर आएगा। इसके आगे हम शाम को गणित करवाएंगे। अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।